सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफी वाइरल है इसे शेर करते हुए कहा जा रहा है कि बच्छडे के साथ गलत हरकत करने वाला ये लड़का मुहमदीन है ऐसे ही सामप्रदाइक दावे के साथ ये वीडियो ट्विटर वेरिफाइड हैंडल अंकर आया ने ट्वीट किया था बाद में इस ट्वीट को प्लेटफॉर्म से हटा दिया गया था इसके अलावा और भी कई verified handles ने ये वीडियो इसी दावे के साथ tweet किया है तो क्या है इस वीडियो की असलियत आईए जानते है Alt News ने तफ्तीश करते हुए पाया कि ये वीडियो और इसके साथ शेर किया गया दावा दोनों अलग-अलग घटनाओं के है आईए सबसे पहले बात करते हैं इस वीडियो की सार्च करने पर हमें 28 फरवरी 2023 की दैनिक भासकर की ये रिपोर्ट मिली इसमें बताया गया है कि 36 गड़ के बालोद शहर में एक CCTV फोटेज सामने आया जिसमें एक लड़का गाई के साथ गलत हरकत कर रहा था इसके बाद पुलीस ने इस मामले में 17 साल के नाबालिक लड़के को गिरफतार किया था वहीं पुलीस ने आरोपी के खिलाफ IPC की धारा 377 के तहट केस दर्ज किया हलाकि रिपोर्ट में लड़के के मुसलिम होने के बारे में कोई बात नहीं बताई गई है आगे Alt News ने बालोद पुलीस के थाना प्रबारी से बात की थाना प्रबारी ने बताया कि आरोपी नाबालिक है और हिंदू समदाई से है वहीं फिलहाल आरोपी को चाइल्ड कस्टेडी में रखा गया है Alt News ने बजरंगल से जुड़े ओमेश सेन से भी बात की जिनका जिकर दैनिक भासकर की रिपोर्ट में किया गया है उमेश सेन ने बताया कि उन्होंने ऐसी कई घटनाओं की जानकारी पुलीस को दी है आगे वीडियो के बारे में उमेश सेन ने कहा कि ये घटना पिछले महीने बालोद में हुई थी वही वीडियो में दिखने वाला लड़का नाबालिक है और हिंदू समुदाई से है अब बात करते हैं 36 गड़ में ही हुई ऐसी दूसरी घटना की दरसल वीडियो के साथ शेर किये गए मैसेज में महम्मद साहिल नाम के लड़के की गिरफतारी की बात कही गई है इस आधार पर सर्च करते हुए हमें 9 मार्च 2013 की ABB Live की रिपोर्ट मिली इस आर्टिकल में बताया गया है कि हुली के मौके पर नशे में दुथ चार लड़कों ने गाई के साथ अनाइटिक संबंद बनाया था इसके जानकारी मिलने पर 36 गड़ के भट्टी खाना पुलीस ने मौकाय वार्दात से चार लड़कों को गिरफतार किया जिसमें से दो लड़के नाबालिक भी थे पुलीस के हवाले से रिपोर्ट में दो नाबालिकों के अलावा अन्य आरोप्यों के नाम 20 वर्षिया, 27 चंद्रदास और गांधी चौक निवासी 18 वर्षिया मौकमत साहिल बताए गए है पूरे मामले के बारे में जानने के लिए औल्ट न्यूस ने भट्टी पुलीस स्टेशन के थाना प्रबारी से बात की उन्होंने हमें बताया कि ये घटना होली के दौरान हुई थी पुलीस को सूच्रा मिली थी कि कुछ लड़के गाय के साथ असब भी हरकत कर रहे है इस पर एक्शन लेते हुए उन्होंने दो नाबालिक समिट चार आरोपियों को गिरफता किया वही सोशल मीडिया पर किये जा रहे दाओ के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि इस घटना में एक आरोपि मुस्लिम समुदाई से है वही बाकी तीन आरोपि हिंदू है यानि 36 घट में गायों के साथ गलत हरकत करने की दो अलग-अलग घटनाओं को जूठा साम्प्रदाइक एंगल दे कर शेर किया गया हकीकत में वीडियो में दिखने वाला लड़का नाबालिक है और हिंदू समुदाई से है वही दूसरी घटना में चार आरोपियों में से एक मुस्लिम है और बाकी तीन हिंदू समुदाई से है